Hello friends, welcome to Nav classes. कैसे हो आप सब? आज हम डिस्कस करेंगे NTA NET का जो paper 1 का एनालिसिस, 22 दिसंबर लास्ट बैच और उसकी second shift का एनालिसिस मैं आपके साथ कर रही हूँ। सो विद आंसर्स, क्वेश्चंस के आंसर्स भी हैं मेरे पास, ठीक है। आप जल्दी से आ जाइए और हम डिस्कस करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए जैसे ही मैं आपके लिए न्यू सेशन लेकर आऊँ। फ्रेंड्स, मैं अनअकैडमी पे वेरीफाइड एडुकेटर हूँ। आप अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और सर्च कीजिए navdeep kaur. सर्च करके यहाँ से फॉलो जरूर कर लीजिएगा और रेट रिव्यू करके बताइएगा कि आपको मेरे कोर्सेज कैसे लग रहे हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप अनअकैडमी में मुझे तो फॉलो कर ही रहे हैं, साथ में इस JRF booster को फॉलो कर सकते हैं क्योंकि JRF booster पे इंडिया के टॉप एडुकेटर्स मिलकर पढ़ा रहे हैं हम लोग। सो डेफिनेटली आप मेरे लेसन्स भी देख सकते हो वहाँ पर भी। सो अभी हम डिस्कस करते हैं ब्लड रिलेशन का एक क्वेश्चन था। So let us see, one woman pointed to a man. एक वुमेन ने मैन की तरफ इशारा करा और कहा कि ये जो मैन है ये बेटा है। बेटा है किसका? इसकी मदर के ब्रदर का बेटा है। सो यानी कि एक सेकेंड, ये जो है वुमेन की मदर के ब्रदर का ये बेटा है मैन। सो ये कुछ इस तरीके से डायग्राम बना। सो अल्टीमेटली ये दोनों कौन हुए? कजन हो गए ना। सो आंसर हो गया यहाँ से कजन, ठीक है। वुमेन की मदर के ब्रदर का बेटा, मामा का बेटा, ठीक है। Now DI में परसेंटेज का क्वेश्चन आया था, अच्छा था, इजी था। RC भी इजी था। Total children and male female ratio था, डिपार्टमेंट परसेंटेज दिए हुए थे, उसके नॉर्मल क्वेश्चन था, सिंपल। अब ये पूरा क्वेश्चन इन लर्नर को नहीं पता तो बाकी आप सिंपल देख लेना। वैल्यू बेस्ड एजुकेशन का पूछा था, सो जो मैं अपने कोर्सेज में ऑलरेडी करवा चुकी थी, what is value based education. Carbon cycle भी करवाया हुआ था आप लोगों को, green house effect, formative summative से क्वेश्चन था, ठीक है। सो नंबर सीरीज का क्वेश्चन था 1 2 6 33 49 174 210 और इसका आंसर था 533, ठीक है। सो आप ये चेकआउट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसका आंसर था 553, मैंने अभी कैलकुलेट किया है, ठीक है। 2 की स्क्वायर, 3 की क्यूब, 4 की स्क्वायर, 5 की क्यूब, फिर क्या आएगा 6 की स्क्वायर, 7 की क्यूब, ऐसे चलेगा, ठीक है। 7 की क्यूब करके इसके अंदर प्लस करें, मतलब 4, ये देखो ये 2 है, ये 6 है, ठीक है। इसके अंदर 2 की स्क्वायर कितनी होती है 4, 4 प्लस किया 2 6 हो गया। अब इसके अंदर 3 की क्यूब कितनी होती है, उतने इसमें प्लस किया 27 और आपका 33 आ गया। ऐसे ही पूरा सॉल्व करना था। और एक और न्यूज़ है कि यही एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन मैंने जो नंबर सीरीज का 100 नंबर सीरीज का क्वेश्चन करवाए थे एक्सपेक्टेड वाले, एग्जैक्टली सेम वहां से आ गया। फ्री लेसन्स में करवाए थे, उसमें से आया same question. Now next question था, कोडिंग दे रखी थी बिल्कुल, जैसे कि 7 का F इस तरीके से ये कोडिंग थी, इसमें फ्लेम बता रखा है और इसके आंसर्स थे ये वाले, और इसमें से कुछ कोड्स थे वो लर्नर को याद नहीं है, बाकी थर्ड एंड फोर्थ कोड तो आप एक बार चेक कर लेना इसका क्या आंसर है। बस सिंपल क्वेश्चन था, कोडिंग दी हुई थी बस, ठीक है।
मेरे लर्नर जे ने बताया है मुझे ये सारे क्वेश्चंस कि ये जो क्वेश्चन था प्रीवियस ईयर का एग्जैक्टली सेम ऐसा आ गया, प्लान एक्ट ऑब्जर्व रिफ्लेक्ट वाला, और ये इशू ऑफ रिसर्च एथिक्स का क्वेश्चन था, लेकिन इसको घुमा फिरा कर दिया हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन यही था बट आंसर्स को ये जो ऑप्शंस हैं इनको ऊपर नीचे करके घुमा फिरा के दिए हुए थे। और ये मैंने आपको जो भी मेरे प्लस कोर्स के स्टूडेंट्स हैं उनको मैंने एक ट्रिक सिखाई थी, I hope उनको याद होगी। Then next type of research match the following question था, एक्सपोज फैक्टो एक्सपेरिमेंटल एंड बहुत सारे थे, सो इनको मैच करना था और अगर आपको कुछ भी आता तो ईजिली ये वाला क्वेश्चन मैच हो रहा था, that was easy. Find two proposition having same subject and predicate. So square of opposition में सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट का बताना था दो प्रोपोजिशन का, which can not be false together, जो एक दूसरे एक साथ फॉल्स नहीं हो सकते, तो वो कौन से हैं? वो आपके हैं सब कॉन्ट्ररी, ठीक है, सब कॉन्ट्ररी वाले हैं, यानी कि ये कौन से वाले थे? ये थे आपके सम एंड सम नोट वाले। तो ये आपका आंसर आना था, सम एंड सम नोट वाले, ये आपस में फॉल्स टुगेदर नहीं हो सकते। यहाँ पे एक सिलोजिज्म आया था और इसके अंदर सम सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट ऐसा कुछ क्वेश्चन था। अब ये पूरा क्लियर नहीं है सो इसलिए इसमें आंसर नहीं दे सकती हूँ, ठीक है। सो कुछ इस तरीके का पैटर्न लर्नर ने बताया, I really appreciate Jay, thanks ना। उसके अलावा काफ़ी हम क्वेश्चन आज सॉल्व कर चुके हैं। हाँ जी, तो बाकी बताती हूँ कि पेपर वाज फैंटेस्टिक, सिलोजिज्म आया था अच्छे थे, ब्लड रिलेशन था, नंबर सीरीज अच्छा था, डीआई ओके ओके था क्योंकि वो कैलकुलेशन का इश्यू था, ओके। और भी क्वेश्चंस याद आ रहे हैं मेरे को, मैं बताती हूँ। लर्नर ने बताए थे। एक तो था किसी की डेथ हो गई है, ठीक है, और उसने मनी प्रोवाइड करनी है, ऐसा कोई क्वेश्चन था कि एक पर्टिकुलर अमाउंट है उसको उसने छोड़ा और उसका 1/2 दे दिया उसने अपनी वाइफ को, और फिर 1/7 जो बचा हुआ रिमेनिंग था उसका दे दिया अपने बेटे को, और 2/3 उसने दे दिया अपनी डॉटर को, बेटी को, और फिर बाकी बचा हुआ उसका कुछ पोर्शन या बाकी बचा हुआ डॉग को दे दिया, ऐसा कोई क्वेश्चन था, ठीक है। इसमें कैलकुलेट करना था कि किस लास्ट में कितना बचा, ऐसा कुछ था। क्योंकि प्रॉपर क्वेश्चन नहीं है तो don't worry, but ये क्वेश्चन बहुत ईजीली हो जाता अगर आप वन बाय वन करते ना कैलकुलेट, सिंपल कैलकुलेशन हो जाता। आईसीटी का क्वेश्चन बड़ा ईजी आया था, मतलब 1 MB is equals to 8 bit into 1024 into 1024 ऐसा करके कुछ क्वेश्चन आया था, तो एक चेक कर लेना। एक वेन डायग्राम आ गया था, ठीक है। सिलोजिज्म स्क्वायर ऑफ अपोजिशन मैंने बता दिया आया था, ओके। जनरल अवेयरनेस नहीं आई, पॉलिटी नहीं आई। एक R plus S करके एक क्वेश्चन था is equals to 1, ऐसा कुछ क्वेश्चन था, ठीक है। सो उसका आंसर बता रहे हैं लर्नर्स के -1 होना चाहिए। एक बार आप बताना जरा आपने क्या किया।
एक इफेक्टिव टीचिंग का क्वेश्चन था, ठीक है, इफेक्टिव टीचिंग वाला क्वेश्चन था। टीचिंग के क्वेश्चन ज़्यादा थे और यस टीचिंग के क्वेश्चन ज़्यादा थे, इस टाइप के क्वेश्चन आ रहे थे सारे। इन्वायरमेंट का क्वेश्चन थे, ठीक है, एसिड रेन के मेजर्स वगैरह, ये मैंने बताया था ना, इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन था, ग्रीन हाउस इफेक्ट वाला। एसिड रेन का क्वेश्चन था कि उसके कौन से मेजर्स लेने चाहिए। और एक्सेल का क्वेश्चन आ गया था इस बार, मतलब मैंने देखा 18th को भी आया था एक्सेल का और आज 22nd को भी आ गया। इसके अंदर रोज दी हुई थी, ठीक है, मैं समझाती हूँ आपको। चलो, एक्सेल के अंदर रोज दी हुई थी और डेटा वो दिया हुआ था इस तरीके से, ठीक है। सो 2 में तो 20 और 18 लिखा था, एक ब्लैंक छोड़ा हुआ था, एक 16 और 2 ब्लैंक छोड़े हुए थे, इस टाइप का कुछ क्वेश्चन था। इसको सॉल्व करके आपने बताना था, ठीक है। सो ऐसा क्वेश्चन था इसमें, और ये वही कर सकता था जिसको एक्सेल आता है। सो ये जो रेशियोज वाला क्वेश्चन था, इसके अंदर कोई वैल्यू को फ्रीज करना था और एक निकालनी थी, ठीक है, B1 B2 करके रोज एंड ऐसा कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ था। सो फ्रेंड्स, इस बार भी आप देख रहे हो कि कितने सारे क्वेश्चंस मैंने बताए हुए आए थे। जो paper 1 का भी मैंने कोर्स निकाला उसमें भी, और पेपर 2 के भी मैंने 4 सब्जेक्ट के कोर्स निकाले और चारों में से उसी में से क्वेश्चन आए थे, ठीक है। लाइक because of you, मतलब मेरी वजह से ये सब बहुत इजीली कर सके, मेरे पढ़ाया हुआ सब कुछ आया था paper 1 में, पेपर 2 में, ठीक है। बस पेपर 2 का मैं अभी एनालिसिस थोड़ी देर में करती हूँ आप सबके साथ, कॉमर्स का अच्छे से करती हूँ क्योंकि मुझे पता है कि कल एक और एग्जाम है कॉमर्स से रिलेटेड है, तो आपको हेल्प होगी उसके लिए। So you can read this reviews ma'am, जो आपने पढ़ाया हुआ है उसी में से क्वेश्चन आया था, अलग अलग स्टूडेंट्स बता रहे हैं सेम। मैंने जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करवाए थे क्लास में, उन एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस में से एग्जाम आया, ठीक है। So this is really good. ये कॉमर्स का एग्जाम मैंने पूछा था अपने ग्रुप में कि कैसा गया आप सबका, सो उन्होंने ये रिप्लाई किया। सो अनदर स्टूडेंट की paper 1 का और कॉमर्स का दोनों का दोनों जो मैंने पढ़ाया था उसमें से क्वेश्चन आया था। तो एक हाँ कॉमर्स में कुछ एक ऑप्शन ही गलत दिया हुआ था अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाला, वो मैं डिस्कस करती हूँ थोड़ी देर में आती हूँ कॉमर्स के लिए, ठीक है। paper 1 अच्छा था, plus courses were really helpful, so I really admire कि मैंने जो पढ़ाया हुआ है प्लस कोर्सेज में या फ्री कोर्सेज में आपको इतना हेल्प कर रहा है कि सिमिलर क्वेश्चंस आ रहे हैं और एग्जाम में बिल्कुल क्रैक कर सकते हो JRF, क्योंकि आप देख पा रहे हो कि 50 क्वेश्चंस में से अगर 48 क्वेश्चन मैं पढ़ा रही हूँ और उसमें से मतलब जो मैं पढ़ा रही हूँ उसमें से आ रहे हैं और वो भी अलग अलग शिफ्ट में, तो इसका मतलब मैंने काफ़ी हद तक अपने पेपर्स में अपने प्लस कोर्सेज में कवर किया है। और आपको पता है वो वाला क्वेश्चन भी आया था जैसे कि जो सी अप्रोचेस होती है रजियो वाला, ऐसे वाला क्वेश्चंस भी आए थे। सो फ्रेंड्स, यहाँ तक तो था हमारा एनालिसिस, और उसके अलावा अगर आप 2019 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इसके बिल्कुल इस मौके को हाथ से मत जाने दीजिए, क्योंकि ये एग्जाम के लिए आपका नया कोर्स आया हुआ है।
NTA NET UGC NET के लिए paper 1 पूरा का पूरा कंप्लीट मैं कराऊंगी, वो भी अपडेटेड न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग। और अगर आप अभी पढ़ते हैं, अभी कोर्स लेते हैं, तो बाद में आपको थोड़ा सा काम डाउन हो जाते हो और तब आपको रिवीजन और पेपर 2 की तैयारी करने का पूरा टाइम मिलता है, ठीक है। और उसके अलावा अगर अपनी स्पीड बढ़ानी है एंड एवरीथिंग, तो आप 20 फुल लेंथ कोर्स ले सकते हो, और वो भी मैं न्यू एक्सट्रीमली न्यू कोर्सेज है, सब कुछ मैं चेंज कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपके जो पैटर्न है उसमें काफ़ी चेंजेस देखने को मिले। इन्होंने बोला था कि चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन हुए, सो उनके अकॉर्डिंग पढ़ाना भी पड़ेगा। So definitely I will do that, ठीक है। और इस बार जो 2-3 क्वेश्चन बाहर से आ रहे हैं, मैंने कहा ना 45 से लेकर 48 क्वेश्चन मैंने जो प्लस में करवाया है वहां से आए हैं, और जो 2-3 क्वेश्चन इधर उधर से आ रहे हैं अब इस बार उनको भी पूरे अच्छे से कवर करेंगे, ठीक है। अनअकैडमी में जो प्राइजेज है वो इंक्रीज होते रहते हैं, उनसे बचने के लिए I hope कि आप उसको अभी ज्वाइन कर ले तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। Everything is possible, just dream करो, अपने ऊपर भरोसा रखो और सही डायरेक्शन में पढ़ाई करो, आप डेफिनेटली अचीव कर पाएंगे। सो फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो। Thank you so much, have a nice time.